इस वीडियो में आप सीखने वाले हो किसी भी डेट से डे को निकालना, वो भी एक नहीं, दो नहीं, पूरे तीन तरीके से। तो चलिए सबसे पहला तरीका से देखते हैं। अभी हम आ चुके हैं excel सीट पे। यहाँ पे excel सीट में सबसे पहले हमें यहाँ पे डेट लेना है, ठीक है। डेट लेने के लिए आपको शॉर्ट में बता दें कि आपको अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल के साथ कॉलन को प्रेस करना है, तो ये आपका करंट डेट आ जाएगा। तो अभी आप देख पा रहे हो ये आपका करंट डेट आ चुका है, ठीक है। ये जो आपका करंट डेट है, इस डेट को यहाँ से ड्रैग कर लेते हैं। ड्रैग करने के बाद जो है ये हमारा जो डेट है, इस डेट को हमें डे में कन्वर्ट करना है। यहाँ से आपको डेट को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड में प्रेस करना है कंट्रोल के साथ वन, तो आपका यहाँ से फॉर्मेट सेल ओपन होगा। आपको यहाँ पे बहुत सारे कैटेगरी दिखेगा, जिसमें से आपको जाना है कस्टम पे। कस्टम पे जाने के बाद आपको यहाँ से फॉर्मेट जो है फोर डी टाइप कर लेना है, वन टू थ्री एंड फोर। जैसे ही आप यहाँ से फोर डी को टाइप करते हो, आपको यहाँ से सैंपल में दिख रहा है ये आपका दस तारीख जो है आपका ये थर्सडे शो हो पा रहा है। तो यहाँ से सिंपली आपको अप्लाई करना है ओके को, तो ये आपका थर्सडे आ चुका है। बाकी सारे सेल में अप्लाई करने के लिए आपको इस सेल के यहाँ से कॉर्नर पे आके डबल क्लिक कर देना है, तो ये आपका चेंजेस यहाँ पे दिख पा रहा है। अभी हमने फॉर्मेट सेल को कंट्रोल प्लस वन प्रेस करके लाया था। अगर आपको बाय प्रोसेस जाना हो तो आपको यहाँ से होम में जाना है, यहाँ से आपको नंबर फॉर्मेट पे क्लिक कर देना है, यहाँ से आपका नंबर फॉर्मेट आ जाएगा। इस बारी हम यहाँ पे फोर डी नहीं ओनली थ्री डी रखते हैं। थ्री डी रखने से आपका सैंपल यहाँ पे आपको शो हो पा रहा है, आपका जो है डेज का नेम आपको जो है शॉर्ट में यानी थ्री लेटर में शो हो पा रहा है। तो यहाँ से ओके करते हैं। आपको सिंपली यहाँ से आप चाहो तो ड्रैग कर लो या फिर आप यहाँ पे डबल क्लिक कर दो। यहाँ से ड्रैग कर लेते हैं तो आपका ये शॉर्ट में आपका डे यहाँ पे शो हो पा रहा है। वहीं सर आप यहाँ पे किसी भी डे पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे फार्मूला में शो हो पा रहा है, ये आपका यहाँ पे डेट शो हो पा रहा है, यहाँ पे ये टेक्स्ट में कन्वर्ट नहीं हुआ है, डेट में शो हो पा रहा है। तो ये आपके लिए बेनिफिट है। अगर आपको इसमें से मान लीजिए कि आपको टेन डेज इसमें और ऐड करना है तो आपको यहाँ से सिंपली क्या करना है, यहाँ से इक्वल टू करना है और ये आपका डे को सिलेक्ट करना है। को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आप प्लस टेन कर लें और यहाँ से एंटर करते हैं, तो अभी आपका ये जो है डे ऐड हो चुका है। टेन डेज तो ऐड हो गया, लेकिन अभी ये आपको क्या दिखा रहा है, डेज के फॉर्मेट में दिखा रहा है। अगर आप इसको नंबर के फॉर्मेट में करना चाह रहे हो तो यहाँ से नंबर में जाना है और यहाँ से आपको इसे डेट पे क्लिक कर लेना है। डेट पे क्लिक करने के बाद ओके कर लेना है, तो ये आपका डेट के फॉर्मेट में आ चुका है। आई होप कि पहला तरीका आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट जो है सर, हम टेक्स्ट फार्मूला का यूज़ करके किसी भी डेट्स का डे को निकालने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे डेट को लेते हैं। डेट में करंट डेट को लेने के लिए आपको बताया गया है कि आपको कंट्रोल के साथ कॉलन को प्रेस करना है, तो ये आपका करंट डेट आ चुका है। करंट डेट आ चुका है, यहाँ से ट्रैक कर लेते हैं जहाँ तक हमें डेट को ले जाना हो। अब यहाँ से हमें निकालना क्या है, डे निकालना है। डे निकालने के लिए यहाँ से टेक्स्ट फार्मूला को यूज़ करते हैं, इक्वल टू टाइप करते हैं टेक्स्ट।
यहाँ से आपको वैल्यू को सिलेक्ट करना है। हमारा वैल्यू यानी कि ये हमारा डेट, इसे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से कोमा लेना है। अब यहाँ से आपको बताना है फॉर्मेट। फॉर्मेट को बताने के लिए आपको यहाँ से डबल इन्वर्टेड कोमा में टाइप कर लेना है फोर डी को। फोर डी टाइप करने से आपका जो है डे का नाम फुल में आएगा। यहाँ से ब्रैकेट को क्लोज करते हैं और यहाँ से एंटर कर लेते हैं, यानी कि आपका date ten eleven twenty twenty two का डे जो है यहाँ पे थर्सडे है। तो इसको यहाँ से क्या कर लेते हैं, इस तरीके से ड्रैग कर लेते हैं। आपको ड्रैग करना है तो ड्रैग कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे डबल क्लिक करना है तो ये आपका फिल हो जाएगा, ठीक है। जैसा कि अभी आपके सामने ये डेज हैं जो कि फुल में है। अगर आपको इसका शॉर्ट में यानी कि आपका इसका तीन लेटर लेना हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, फार्मूला में एडिट करना है। फार्मूला एडिट करने के लिए आपको एफ टू प्रेस करना है और यहाँ से एक डी को रिमूव कर देते हैं और यहाँ से एंटर कर लेते हैं। तो अभी आ चुका है। और ये बाकी सारे सेल में अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ से डबल क्लिक कर लेना है, ये आ चुका है। इस तरीके से आप किसी भी डे का सॉर्ट करके इसमें आप सफिक्स या फिर प्रीफिक्स को ऐड कर सकते हो। सपोज करिए कि आपके पास सेल्स नंबर है एक पर्टिकुलर डे का, इसको जो है हमें डे के साथ इसे सेम सेल में शो कराना है। तो यहाँ पे सफिक्स या फिर प्रीफिक्स को ऐड करने के लिए यहाँ पे हम जो है एक कॉलम को ऐड करते हैं। एक कॉलम को ऐड करने के लिए यहाँ से आपको जाना इंसर्ट सीट कॉलम पे क्लिक कर देना है। तो ये आपका कॉलम आ चुका है। यहाँ पे एक कॉलम को ऐड करते हैं जिसका नेम दे देते हैं सेल्स करके, ठीक है। यहाँ पे सेल्स को अप्लाई करने से पहले जैसे ही यहाँ पे इस सेल पे क्लिक किया जा रहा है, आपको यहाँ पे दिख पा रहा है ये सेल्स का फॉर्मेट क्या है, डेट करके है, ठीक है। इसे यहाँ से आपको जनरल कर लेना है। जनरल करके इस पर अप्लाई कर दिए। अभी जो हम यहाँ पे नंबर को प्रेस करेंगे ये हमारा जनरल नंबर आएगा। यहाँ से सेल्स डाटा को फिल कर लेते हैं। अभी जो हमारे सामने ये कुछ सेल्स है, इस सेल्स का हमें क्या करना है, इस day name के साथ इसे मेंशन कराना है। इसके लिए आपको सिंपली फार्मूला को एडिट करना है। फार्मूला को एडिट करने के लिए आपको F2 प्रेस करना है। F2 प्रेस करने के बाद अभी जो है आपका ये टेक्स्ट है, यानी कि आपका जो डे है अभी ये टेक्स्ट में है, ठीक है, टेक्स्ट में है। तो अभी हम यहाँ पे फार्मूला को अप्लाई करते हैं। यहाँ से आपको लेना है एंड, एंड के बाद आपको डबल इन्वर्टेड कोमा में यहाँ से कॉलन को लेना है। कॉलन को लेने के बाद आपको एक बार फिर से एंड को ले लेना है। आपका जो सेल्स का नंबर है उसे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ से एंटर प्रेस करते हैं। तो सर अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो पर्टिकुलर डे के साथ आपका सेल्स भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हो जाता है किसी भी डेटा को देखने के लिए। अभी यहाँ पे आप सिंपली डाटा को देख के ही बता सकती हो कि ये आपका थर्सडे को इतना सेल हुआ था, फ्राइडे को इतना सेल हुआ था। किसी भी डेटा को समझना काफ़ी ईजी हो जाता है। सबसे पहले आपको करंट डेट लेना है। करंट डेट लेने के लिए आपको कंट्रोल के साथ कॉलन प्रेस कर लेना है।
और यहाँ से ड्रैग कर लेते हैं। यहाँ से डे निकालने के लिए आपको यहाँ पे वीक डे का फॉर्मूला लगाना है। वीक डे का फॉर्मूला लगाने के लिए यहाँ से टाइप कर लेना है वीक डे। यहाँ से आपका सीरियल नंबर है जो कि आप यहाँ पे डेट को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से कोमा लेना है। अब यहाँ पे जो है आप किस तरीके का रिटर्न टाइप लेना चाह रहे हो, यानी अगर आपको संडे टू सैटरडे लेना है तो आपको नंबर वन टाइप करना पड़ेगा, वहीं मंडे टू संडे लेना है तो आपको टू प्रेस करना होगा। तो मैं यहाँ से मंडे टू संडे ही लेता हूँ, तो इसके लिए मैं प्रेस कर लूँगा टू को। यहाँ से ब्रैकेट को बंद करते हैं और यहाँ से एंटर करते हैं। तो अभी आपको यहाँ से वीक नंबर दिखा रहा है। अगर आपका मंडे वन हो गया तो यहाँ पे फोर आप समझ सकते हो कि फोर आपका थर्सडे हो जाएगा। यहाँ से इसे क्या कर लेते हैं, डबल क्लिक कर देते हैं, तो हमारा ये सारा सेल में फिल हो चुका है। सर अभी तो आप बोलोगे कि हमने तो बोला था डे निकालने के लिए और आपने यहाँ पे डे नंबर निकाल दिया है। तो सर अभी कंप्लीट नहीं हुआ, अभी इसमें और फार्मूला को ऐड करना है। तो चलिए इस फार्मूला को एडिट करते हैं। एडिट करने के लिए आपको प्रेस कर लेना F two. F two press करने के बाद हमें यहाँ पे लगाना है चूज़ का। यहाँ से चूज़ फार्मूला लगा चुके हैं। चूज़ फार्मूला लगाने के बाद यहाँ से आपको कोमा लेना है और डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर आपको यहाँ पे डे को मेंशन करना है। हमने यहाँ पे वीक का नेम क्या लिया था, मंडे टू संडे, तो इस तरीके से हम यहाँ पे इसे टाइप कर लेते हैं और यहाँ पे आपको ध्यान देना है। तो इसी फॉर्मेट से मंडे से लेके संडे तक टाइप करना है। जैसे यहाँ पे कोमा, डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर आपको डे टाइप करना है, फिर डबल इन्वर्टेड और कोमा लगाना है। इसी तरीके का प्रोसेस आपका संडे तक चलेगा। तो सर अभी आप देख पा रहे हो ये फॉर्मूला आपका जो है काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो चुका है अगर कंपेयर किया जाए लास्ट दो तरीके से। तो यहाँ से ये आपका फॉर्मूला कंप्लीट है। अब आपको सिंपली यहाँ से एंटर बटन को प्रेस करना है। तो एंटर प्रेस करते ही आपको यहाँ पे शो हो पा रहा ये आपका थर्सडे आ चुका है। इसको सिंपली इसी तरीके से यहाँ पे डबल क्लिक कर लेना है। पूरा सेल में डेट का डे निकल चुका है। ठीक है, ये लेंदी प्रोसेस का यूज़ करके हम और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपको करना यह है कि यहाँ से फार्मूला को एडिट करना है। एफ टू प्रेस करते हैं। मान लीजिए कि आपको एक डेटा को तैयार करना है जिसमें आपका मंडे टू फ्राइडे आपका वर्किंग होता है, सैटरडे संडे आपका ऑफ होता है। आपको यहाँ पे मंडे टू फ्राइडे जो है इसे वर्किंग मेंशन करना है और बाकी सैटरडे संडे को आपको ऑफ। तो इसके लिए यहाँ से मंडे को रिप्लेस करके यहाँ से वर्किंग टाइप करते हैं। यहाँ से वर्किंग को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर करके जल्दी से हो जाएगा। थोड़ा फास्ट करने के लिए कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। वहीं सैटरडे संडे को यहाँ से ऑफ मेंशन कर देते हैं। अब सिंपली यहाँ से एंटर करते हैं तो आप यहाँ पे चेंजेस को ऑब्जर्व कर पा रहे हो। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका जो है सैटरडे एंड संडे आपका ऑफ दिखा रहा है, बाकी आपका वर्किंग दिखा रहा है। तो आप इस तरीके से एक इंटरेस्टिंग डाटा को क्रिएट कर सकते हो।
अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।